स्क्रीन पे एक महिला को देख रहे हैं आप, इन्हें मौत की सजा सुनाई गई है। क्यों? क्योंकि वियतनाम के इतिहास का सबसे बड़ा फ्रॉड किया है इन्होंने। सिर्फ वियतनाम ही नहीं बल्कि दुनिया के इतिहास में सबसे बड़ी धोखाधड़ी इन्होंने करी है। और बड़ा ही अजीब सा किस्सा है इनका। वियतनाम के जीडीपी का तीन प्रतिशत इन्होंने गबन कर दिया। एक आम महिला ने ऐसा कैसे कर दिया जिसके खिलाफ जब सबूत आए तो छह टन सबूत आए हैं। जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ कहते हैं हींग लगे ना फिटकरी और रंग भी चोखा होए। भारत इस वक्त वैसे ही सीन में है। भारत की कूटनीति की एक बहुत बढ़िया जीत हासिल होती हुई दिख रही है। भारत का काम कर दिया है NATO ने, इसलिए अब भारत मीठे मीठे वचन भी बोलना शुरू कर रहा है। क्या भारत NATO में शामिल होगा, ये सवाल एक बार फिर से आ रहा है। लेकिन भारत की कूटनीतिक जीत बहुत तगड़ी वाली हुई है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। वैसे ये मामला थोड़ा हटके है, लेकिन दुनिया का सबसे बड़ा फ्रॉड है, इसलिए मैंने सोचा कि इस न्यूज को भी हमें जानना चाहिए। वियतनाम वियतनाम की ये महिला है और इस महिला की कहानी अगर आप सुनेंगे तो आपको बहुत आश्चर्य होगा। एक समय था, काफी दुख भरी स्थिति रही है। माँ के साथ ये बेटी किसी तरीके से गरीबी में अपना जीवन चला रहे थे। सड़कों पर ब्यूटी प्रोडक्ट बेचा करती थी ये और घर चलता था। फिर इसका ब्याह होता है हांगकांग के एक छोटे मोटे बिजनेसमैन के साथ। फिर दोनों मिलकर होटल और रियल एस्टेट के सेक्टर में उतरते हैं और उतरते उतरते एक बहुत बड़ा साम्राज्य खड़ा कर देते हैं। सड़सठ साल की ट्रुंग माई लेन, इन्हें दुनिया के सबसे बड़े धोखाधड़ी का दोषी पाया गया। जरा सोचिए कितना पैसा इनके ऊपर बकाया है, बारह दशमलव सात बिलियन डॉलर। और ये वियतनाम की जीडीपी का तीन प्रतिशत है। मतलब कि एक बहुत बड़ी रकम इन्होंने काफी कम समय में कमाया। कैसे कमाया? तो कमाने के पीछे कारण था साइगोन कमर्शियल बैंक। इन्होंने 11 साल तक देश के सबसे बड़े बैंकों में से एक साइगन कमर्शियल बैंक को लूटा और आखिरकार जब इनके खिलाफ कंप्लेन आने लगे तब जाकर इनके ऊपर केस रजिस्टर्ड हुआ। और ये जो मामला है, इस मामले के लिए तीन जूरी सदस्य, दो जज के पैनल बैठे और बहुत सारे सबूत पेश किए गए। बक्से में भर भर कर सबूत आया। यहाँ पर सत्ताईस सौ लोगों को गवाही देने के लिए बुलाया गया, दो सौ वकीलों ने हिस्सा लिया। कहा गया कि पाँच हफ्ते तक इसकी सुनवाई हुई और इस सुनवाई में ये पता चला कि इन्होंने सबसे ज्यादा गबन किया है। आखिरकार इनको मौत की सजा दे दी गई है। अब आपके मन में ख्याल आएगा कि क्या धोखाधड़ी के मामले में मौत की भी सजा मिलती है? अदालत में छह टन सबूत पेश हुए हैं। कहा जा रहा है कि इनकी वजह से सत्ताईस हजार लोग पीड़ित बने हैं। न सिर्फ इतना, बल्कि इन्होंने बैंक से लोन लिया चौवालीस अरब डॉलर का और सत्ताईस अरब डॉलर अभी भी इनको लौटाना है। इन्होंने बैंक को फुल कॉन्फिडेंस में ले लिया और कॉन्फिडेंस में लेने के साथ इन्होंने भ्रष्टाचार को जारी रखा। सुनवाई के दौरान 104 बक्सों में सबूत पेश किए गए, जिनका कुल वजन था 6 टन। ये कहा गया कि कम्युनिस्ट का शासन का सबसे बड़ा शो ट्रायल था। और सबसे बड़ी बात यह है, कम्युनिस्ट शासन है इसलिए इन्हें सजाए मौत मिली। वैसे इनकी कहानी अगर जानेंगे तो बड़ा ही अजीब लगेगा, क्योंकि शुरुआती दौर में ये एक बेहद गरीब माँ बेटी थी, जिसमें ये सड़कों पर ब्यूटी प्रोडक्ट बेचा करती थी। फिर इनका ब्याह होता है हांगकांग के एक व्यापारी साथ और उसके बाद ये रियल इस्टेट और इस सेक्टर में कदम रखते हैं, जिसके बाद ये आगे बढ़ते चले जाते हैं और आज के समय में ये हालात पैदा हो गए। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है, वहीं दूसरी तरफ स्क्रीन पे एक आर्टिकल देखिए। पीएम मोदी ने एक बड़ी अच्छी बात कही है हाल फिलहाल में। इन्होंने कहा कि हमारे जो दोनों पड़ोसी हैं, चाइना और पाकिस्तान, दोनों से ही रिश्ते अच्छे होने चाहिए और अगर रिश्ते अच्छे होंगे तो आगे बढ़ने का रास्ता खुलेगा। बात तो बिल्कुल सही है। कई तरह की चीजें मन में आएगी कि आखिरकार ऐसा स्टेटमेंट क्यों दिया जा रहा है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर कोई खुद से ही आपके रास्ते से हट रहा है तो फिर अपनी जुबान कड़वी करने से क्या फायदा है। मैं यूं ही नहीं कह रही हूँ ऐसा। अभी जो कूटनीतिक गेम चल रहा है ना, बहुत तगड़ा वाला गेम चल रहा है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, एशिया से दूर रहो, चीन और रूस ने NATO को चेतावनी दे दी है। चाइना को किस चीज का डर लग रहा है? चीन और रूस ने पश्चिमी देशों के सैन्य संगठन NATO को एशिया से दूर रहने की धमकी दी है। रूस और चीन के विदेश मंत्रियों के बीच मुलाकात के बाद दोनों नेताओं ने NATO पर आरोप लगाया कि एशिया प्रशांत क्षेत्र में NATO घुसने की कोशिश कर रहा है। दोनों नेताओं ने कहा कि ये अब हमारे घर की तरफ हाथ फैला रहा है। मंगलवार को रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव ने अपने चीनी समकक्ष वांग यी से बीजिंग में मुलाकात की और उसके बाद ये सारी चीजें ज्यादा चर्चा में आने लगी है। NATO एशिया प्रशांत क्षेत्र में क्या आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। ऑकुस को बड़ा किया जा रहा है और ऑकुस को माना जा रहा है कि ये एशिया का NATO है। अब इसमें जापान भी शामिल हो रहा है और कहा जा रहा है ऑकुस के लिए अमेरिका ने पहले भी इस बात का बयान दिया कि ताइवान की रक्षा के लिए ऑकुस बड़ा काम आएगा। मतलब NATO का एक ऐसा वर्जन जो इस जगह पे तैयार हो रहा है। NATO की एशिया प्रशांत में मौजूदगी चीन के आक्रामक नीति के लिए सबसे बड़ा खतरा है। चीन को डर है कि इस तरह पश्चिमी देश उसकी घेरेबंदी कर सकते हैं। चीन अपना ये डर रूस से पहले भी साझा कर चुका है और अब ये चीजें होते हुए दिख रही हैं। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देखिए, जिस तरीके से रूस Ukraine युद्ध को अब NATO कह रहा है कि पाँच साल तक चलाएंगे, टेंशन नहीं लो, 100 बिलियन डॉलर का फंड रख रहे हैं हम। पॉलिटिको की खबर देख सकते हैं। मतलब समझिए कि यहाँ रूस उलझा है अपने एक युद्ध में, तो वहीं दूसरी तरफ NATO को यहाँ फैलाया जा रहा है चाइना के खिलाफ और इसकी शुरुआत हो चुकी है। आपको अगर लगता है कि NATO ने भारत को ऑफर नहीं दिया होगा, ऑकुस में भारत को लाने का ऑफर नहीं मिला होगा, तो आप गलत हैं। जरूर यहाँ ऑकुस में अमेरिका ने भारत को शामिल करने की कोशिश करी होगी, लेकिन भारत को इस वक्त ऑकुस में जाने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। ऑकुस में जाने का मतलब है रूस के साथ भी पंगे लेना, और भारत रूस के साथ कोई पंगा नहीं लेना चाहता है। असर देखिए निकल कर सामने आ रहा है। एशिया का NATO चाइना ऑकुस के एक्सपेंशन से अब डरने लगा है। ऑकुस के मिलिट्री पैक्ट भी साइन हो रहे हैं और यही वजह है कि यहाँ पर अब चीन के अंदर बौखलाहट देखने को मिलने लगी है। तो जब आपका काम कोई और कर रहा है तो अब बेहतर है कि आप शांति से रहें, मीठे वचन बोलिए, अच्छे से रहिए। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।